All right, hi everyone, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होगा। ये वीडियो पोस्ट GATE गाइडेंस के रिलेटेड है। अगर आप electrical, electronic, instrumentation, computer science ये चार ब्रांचेस के स्टूडेंट हो, मैं आपके सामने वो सारे करियर ऑप्शंस रखूंगा। वहां पे आप क्या कंपटीशन एक्सपेक्ट कर सकते हो, उन करियर ऑप्शन को ऑप्ट करने के लिए आपको कौन से सब्जेक्ट्स में स्ट्रांग होना चाहिए, आप प्लेसमेंट क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो mtech में, इन करियर ऑप्शन में, वो सब मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले इन चार ब्रांचेस को एक साथ डिस्कस करने का कुछ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। किसी ना किसी तरह से ये चारों ब्रांचेस आपस में रिलेटेड है। जैसे आप देखते हो कंप्यूटर साइंस में भी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट होता है, कंप्यूटर साइंस में भी computer network, computer organisation subject होता है। सेम आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच में भी देख सकते हो, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच में भी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट है, कंप्यूटर आर्किटेक्चर सब्जेक्ट है, कंप्यूटर नेटवर्क सब्जेक्ट है। इवन ये सारे ब्रांचेस में प्रोग्रामिंग को बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस दिया जाता है, एम्बेडेड की तरफ जा सकते हैं। ये चारों ब्रांचेस के बच्चे एम एल ए आई के बारे में सोच सकते हैं। तो ये फोर ब्रांच बहुत ही आपस में इंटरकनेक्टेड है। तो मैं एक एक करके सारे ब्रांचेस में क्या-क्या करियर ऑप्शन है वो बताता हूँ। कंप्यूटर साइंस जो ज़्यादातर बच्चे कंपीट करेंगे वो होगा सॉफ्टवेयर प्रोफाइल के लिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर का ही प्रोफाइल मैक्सिमम बच्चों को पता है। एक ऐसा प्रोफाइल भी है जो मैक्सिमम बच्चों को नहीं पता है, वो मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा। सॉफ्टवेयर प्रोफाइल अगर आपको बनाना है तो आपको बेसिक कंप्यूटर साइंस ये स्पेशलाइजेशन ऑप्ट करना होगा। इस स्पेशलाइजेशन में आप बहुत ही अट्रैक्टिव पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हो, पर उसी के साथ साथ आप कंप्यूटर साइंस के हो तो आप एम एल ए आई की तरफ भी जा सकते हो। इसके लिए आपको नॉलेज होना चाहिए लीनियर अलजेब्रा का, प्रोबेबिलिटी स्टेटिस्टिक्स का, और बेसिकली आपको थोड़ा बहुत कोडिंग भी आना चाहिए ताकि आप जो भी अल्गोरिदम पढ़ोगे उसे आपको फाइनली जुपिटर पे कोड करना है। तो इस तरह से दो करियर ऑप्शंस मैक्सिमम बच्चों को पता है कंप्यूटर साइंस में, एक है सॉफ्टवेयर, एक है मशीन लर्निंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और एक थर्ड करियर ऑप्शन भी है, वो मैं थोड़ी ही देर में डिस्कस करूंगा। अब मैं जाना चाहता हूं इलेक्ट्रॉनिक्स साइड में। ये इंपॉर्टेंट कंप्यूटर साइंस के लिए भी समझना इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों को या फिर इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चों को पता होगा, आपके तीनों के ब्रांचेस में एनालॉग सर्किट्स एक सब्जेक्ट है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स एक सब्जेक्ट है, और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स का एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। तो आपका जो वीएलएसआई प्रो, आ, प्रोफाइल आप बनाना चाहते हो मास्टर्स में, वीएलएसआई डिजाइन एक ऐसा प्रोफाइल है या फिर वीएलएसआई एक ऐसा सेक्टर है जहां पे ह्यूज इंडस्ट्री में डिमांड है और ये हर साल डिमांड सिर्फ बढ़ते ही जाएगी, इसलिए जो आपके पैकेजेस होंगे वो भी हर साल बढ़ते ही जाएंगे।
तो वीएलएसआई दो तरह से डिवाइडेड है। एक है डिवाइसेस साइड, जहां पे आप फैब्रिकेशन करना सीखते हो, टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में जब चेंजेस होगा तो आपका डिवाइस किस तरह से वैरी करता है, उसके पैरामीटर्स किस तरह से वैरी करते हैं, वो आपको पढ़ाया जाता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, सॉलिड स्टेट फिजिक्स में या फिर सॉलिड स्टेट डिवाइसेस में। ये प्रोफाइल या फिर इस तरह का स्पेशलाइजेशन जहां पे मैं बोल रहा हूं डिवाइसेस या फिर सॉलिड स्टेट, ये सिर्फ बनाया जा सकता है इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों से, क्योंकि उन्हें ये सिर्फ सब्जेक्ट होता है उनके बीटेक में। पर अगर मैं वीएलएसआई डिजाइन की बात करूं, जहां पे सिर्फ आइदर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स यूजफुल होगा या फिर एनालॉग सर्किट्स यूजफुल होगा। देखो वीएलएसआई डिजाइन भी एक तरह से दो सब कैटेगरी में डिवाइडेड है। सबसे पहले मैंने सॉलिड स्टेट डिवाइसेस को अलग कर दिया, वो अलग ही फील्ड है। अब मैं आ रहा हूं डिजाइन एस्पेक्ट पे। वीएलएसआई डिजाइन एंड फैब्रिकेशन दो अलग अलग चीजें हैं, तो मैं डिजाइन के बारे में बात करना चाहता हूं। वीएलएसआई डिजाइन दो सब कैटेगरी में डिवाइडेड है, analogue VLSI design, digital VLSI design. तो सबसे पहले हम डिजिटल वीएलएसआई डिजाइन के बारे में बात करते हैं। डिजिटल वीएलएसआई डिजाइन अगर आपको करना है तो इस, इस कैटेगरी में आप कंप्यूटर साइंस के भी होगे तो भी आप एलिजिबल हो, आप इलेक्ट्रिकल के हो तो भी एलिजिबल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स के हो तो भी एलिजिबल हो, इंस्ट्रूमेंटेशन के हो तो भी एलिजिबल हो। ये फोर ब्रांचेस के students digital VLSI career opt कर सकते हैं। इसे हार्डवेयर प्रोफाइल तो बोला जाता है, पर आप हार्डवेयर एक्चुअल में बनाते नहीं हो, आप एक सिमुलेटर में सिमुलेट करने की कोशिश करते हो जो भी आप आर्किटेक्चर सोच रहे हो, जो भी आप स्कीमेटिक सोच रहे हो। इसलिए आप देखोगे कंप्यूटर साइंस में भी कंप्यूटर आर्किटेक्चर सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों को भी कंप्यूटर आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर सब्जेक्ट है, और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट डेफिनेटली इन चारों ब्रांचेस के लिए। तो इसलिए डिजिटल वीएलएसआई जो प्रोफाइल है, जो एक हार्डवेयर प्रोफाइल है, पर उसे आप सिमुलेटर में बनाते हो हार्डवेयर, एक्चुअल में हार्डवेयर आपको नहीं बनाना है, वो जापान में या फिर ताइवान में भेजा जाएगा। अगर आप डिजिटल वीएलएसआई डिजाइन प्रोफाइल बनाना चाहते हो या फिर स्पेशलाइजेशन में अपना करियर बनाना चाहते हो, mtech करना चाहते हो, तो आप सिर्फ सारी चीजें सिमुलेटर में बनाओगे, ठीक है। और सिमुलेटर में बनाने के लिए आपको हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज सीखना होता है, वो भी एक कोडिंग लैंग्वेज ही है, बहुत ही आसान है विथ रिस्पेक्ट टू पाइथन या फिर सी, सी प्लस प्लस। अगर आपको सी, सी प्लस प्लस आता है तो आप हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज उल्टा बहुत आसानी से सीख सकते हो। तो मैं इतना बताना चाहता हूं, जो डिजिटल वीएलएसआई डिजाइन प्रोफाइल है वो कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स भी बना सकते हैं। बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं, यहाँ पे सिर्फ डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट यूज किया जाएगा। तो यहाँ पे कंप्यूटर आर्किटेक्चर का नॉलेज, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का नॉलेज यूजफुल है, क्योंकि आप फाइनली एक आर्किटेक्चर इंप्लीमेंट करते हो सिमुलेटर में। तो इस तरह से अगर आप वीएलएसआई डिजाइन में आना चाहते हो स्पेसिफिक टू डिजिटल, आप इलेक्ट्रिकल के होगे, कंप्यूटर साइंस के होगे, इलेक्ट्रॉनिक्स के होगे, इंस्ट्रूमेंटेशन के होगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए IIT बॉम्बे में अगर आप देखोगे इंटीग्रेटेड सर्किट स्पेशलाइजेशन में जो वीएलएसआई डिजाइन बताता है, उसमें कंप्यूटर साइंस के बच्चे भी एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल के बच्चे भी एलिजिबल है, इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चे भी एलिजिबल है।
ठीक है, मैंने डिजिटल वीएलएसआई डिफाइन कर दिया। अब मैं बात करना चाहता हूं एनालॉग वीएलएसआई डिजाइन की। एनालॉग वीएलएसआई डिजाइन में कंप्यूटर साइंस के बच्चे नहीं एलिजिबल हैं। एनालॉग वीएलएसआई डिजाइन में सिर्फ इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये तीन ब्रांचेस के स्टूडेंट्स एलिजिबल है। यहाँ पे नेटवर्क थियरी और आपका एनालॉग सर्किट्स, ये दो ही सब्जेक्ट यूजफुल है। यहाँ पे कोई काम नहीं है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सब्जेक्ट का। तो इनफैक्ट अगर आप देखोगे आपका डिजिटल वीएलएसआई डिजाइन और आपका एनालॉग डिजिटल, एनालॉग वीएलएसआई डिजाइन, ये दोनों ब्रांचेस में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सब्जेक्ट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। डिवाइसेस कंप्लीट डिफरेंट ही ब्रांच है। जब भी मैं वीएलएसआई डिजाइन बोलूंगा, डिजाइन, तो वहां पे डिवाइसेस का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। इसलिए वीएलएसआई डिजाइन चाहे एनालॉग या हो या फिर डिजिटल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये सारे ब्रांचेस के स्टूडेंट्स बना सकते हैं। बहुत सारे बच्चे समझते हैं मैं तो इलेक्ट्रिकल का हूं, मैं डिजाइन वाला वीएलएसआई में नहीं जा सकता, मैं सिर्फ पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, पावर सिस्टम, ये ब्रांचेस में जाऊंगा। पर आपको पता होना चाहिए वीएलएसआई डिजाइन या फिर इंटीग्रेटेड सर्किट्स आप ही के लिए बना है। यहाँ पे डिवाइसेस सब्जेक्ट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। हम यहाँ पे समझते हैं टेम्परेचर कांस्टेंट है। एनालॉग सर्किट में आप क्या देखते हो, हर क्वेश्चन में टेम्परेचर कांस्टेंट है। जैसे टेम्परेचर कांस्टेंट बोल दिया आपने, आपका डिवाइसेस सब्जेक्ट का सिग्निफिकेंस ही खत्म हो गया। इस तरह से आप electrical, electronic instrumentation, even computer science, आप डिजिटल वीएलएसआई का या फिर एनालॉग वीएलएसआई का प्रोफाइल बना सकते हो। और आप यहाँ पे पैकेजेस क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो सर? जैसे वीएलएसआई में जो फैब्रिकेशन के जॉब है, सॉलिड स्टेट डिवाइसेस या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के, वहां पे थोड़ा प्लेसमेंट भी कम है क्योंकि इंडिया में फैब्रिकेशन का प्लांट ही नहीं है। पर जो डिजाइन फील्ड है जहां पे हमें डिवाइसेस सब्जेक्ट की कोई ज़रूरत नहीं होती, सॉलिड स्टेट डिवाइसेस फिजिक्स की कोई ज़रूरत नहीं होती, यहाँ पे प्लेसमेंट भी बहुत अच्छा है। अगर आप इंटेल जैसे कंपनीज देखोगे, इंटेल 20 लैक्स तक पे करता है, टेक्सास इंस्ट्रूमेंटेशन 25 लैक्स तक, क्वालकॉम 32 लैक्स तक, गूगल 40-45 लैक्स तक पे करता है। तो ये सारे कंपनीज, इवन माइक्रॉन, एनवीडिया, ऐसे बहुत सारे अनलिमिटेड कंपनीज हैं। मैं, मैंने आपको सिर्फ गिने चुने नाम बताए हैं। एक बहुत ही अट्रैक्टिव पैकेज आप देख सकते हो अगर आप वीएलएसआई डिजाइन का करियर पाथ चूज करोगे। तो अभी मैंने आपको बता दिया कि स्कोप क्या है, पर और एक अपॉर्चुनिटी मैं बताना चाहता हूं। कंप्यूटर साइंस के बच्चों के लिए एम एल ए आई जा सकते, मैंने बताया। उन, उस स्पेशलाइजेशन के लिए कौन से सब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट थी? लीनियर अलजेब्रा, प्रोबेबिलिटी, स्टेटिस्टिक्स। ये दोनों सब्जेक्ट्स इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चों के लिए भी है। तो ये बच्चे भी एम एल ए आई का प्रोफाइल बना सकते हैं। आप ऐसा मत समझो कि आप, अ, कंप्यूटर साइंस के नहीं हो, आपका तो पावर इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट है, आपका तो कम्युनिकेशन सब्जेक्ट है, ई एम टी सब्जेक्ट है, वी एल एस आई सब्जेक्ट है, तो एम एल ए आई नहीं कर सकता। आप एम एल ए आई को भी अपना करियर ऑप्शन बना सकते हो। तो ये सारे करियर ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं।
अगर मैं आपको बात करूं एक कंप्यूटर साइंस के कट ऑफ से, हम कंप्यूटर साइंस से वापस स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर साइंस में अगर आप सॉफ्टवेयर फील्ड में जाना चाहते हो, आप बेसिक अप, अपने ही ब्रांच में स्पेशलाइजेशन, कंप्यूटर साइंस स्पेशलाइजेशन में एडमिशन चाहते हो, तो डायरेक्ट एडमिशन के लिए आपको अंडर 300 रैंकर होना ज़रूरी है। पर अगर आप, आपका रैंक अंडर 500 है, आप ट्रिपल I T, N I Ts ये भी टारगेट कर सकते हो। इवन आप 3 इयर्स जो मास्टर्स प्रोग्राम होता है, एम एस प्रोग्राम्स आई आई टीज़ में, वहां पे भी आपको सेम प्लेसमेंट मिलेगा। प्लेसमेंट में कोई डिफरेंस नहीं है, चाहे mtech, mtech हो, mtech आर ए हो या फिर एम एस हो, प्लेसमेंट में कोई डिफरेंस नहीं है। जब mtech वाली प्लेसमेंट बीटेक को भी मिल सकती है, तो mtech वाली प्लेसमेंट एम एस वालों को क्यों नहीं मिल सकती? इतना बेसिक क्वेश्चन हमें पूछना चाहिए। रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, जो भी रिटन टेस्ट क्रैक करेगा, इंटरव्यू क्रैक करेगा, उसे जॉब मिलेगा। वो mtech हो, बीटेक हो, एमएस हो, कुछ भी हो, इतना बेसिक है। चाहे वो दूसरे ब्रांच का क्यों ना हो, सॉफ्टवेयर का जॉब किसी दूसरे ब्रांच का स्टूडेंट भी ले सकता है अगर उसने सॉफ्टवेयर का प्रोफाइल बनाया हो, उसके रेज्यूमे में कुछ चीजें हो। इस तरह से ये काम करता है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ, अगर आप 300 रैंक के अंडर हो तो आपको टॉप आई आई टीज मिल जाएंगे अगर आप कंप्यूटर साइंस के हो। अगर आप 500 के अंडर हो आपको टॉप एन आई टीज, ट्रिपल आई टीज और आप 3 इयर्स मास्टर्स प्रोग्राम के लिए ट्राई कर सकते हो, एम एस प्रोग्राम जो आई आई टीज में होते हैं, या फिर mtech आर ए जो iit bombay में है उसके लिए ट्राई कर सकते हो। और, और एक ऑप्शन है, ये कंप्यूटर साइंस के बच्चे जिनका टॉप रैंक नहीं आया है वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हैं iit bombay में। जैसे मैंने बताया कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आप अप्लाई कर सकते हो, वहाँ पे computer network, signal processing, image processing, computer architecture, digital signal processing, यही सारे कोडिंग के रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं। तो आप कम्युनिकेशन ब्रांच में जाके अप्लाई कर सकते हो और वहां से भी अपना कंप्यूटर का प्रोफाइल बना सकते हो आपके ब्रांच के स्पेसिफिक, जो भी आपको कंपनी में प्लेस होना है। क्योंकि फाइनली मैंने बता दिया, प्लेसमेंट के टाइम रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, और आप कम्युनिकेशन ब्रांच में भी एलिजिबल हो, इंटीग्रेटेड सर्किट्स ब्रांच में भी एलिजिबल हो। आप किसी भी ब्रांच में एडमिशन लेके भी किसी भी कंपनी में प्लेस हो सकते हो। हो सकता है कि आपको कंप्यूटर साइंस के स्पेशलाइजेशन में आपको बहुत ज़्यादा कंपटीशन फील हो, पर बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं है कि वो इलेक्ट्रिकल ब्रांच में, ब्रांचेस में भी अप्लाई कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट, तो वहाँ पे आपको कम कंपटीशन फील होगा, वहाँ पे आपका कट ऑफ कम लगेगा। इस तरह से आप स्मार्ट खेल सकते हो एडमिशन्स के लिए। और वैसे ही अभी मैं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन के बारे में बताना चाहता हूं। अगर आप टॉप 400 रैंक में हो, स्पेसिफिक अगर आपको iit bombay का टीए चाहिए तो आपको टॉप 100 में होना ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो मिलेगा नहीं। इंटीग्रेटेड सर्किट जैसा स्पेशलाइजेशन। अगर आप सॉलिड स्टेट डिवाइसेस में जाना चाहते हो, दो, 200 से भी कम रैंक चल जाएगा। कम्युनिकेशन में जाना चाहते हो 150 से भी रैंक कम चल जाएगा। पर अगर आप इंटीग्रेटेड सर्किट से चाहते हो, डिजाइन रिलेटेड आपको चाहिए, वीएलएसआई डिजाइन रिलेटेड स्पेशलाइजेशन बनाना है जिसका इंडस्ट्री में भी बहुत ज़्यादा स्कोप है, तो आपको टॉप 100 में होने, अगर आप नहीं हो, मैक्सिमम स्टूडेंट नहीं होगे, तो आपको क्या करना चाहिए, 3 इयर्स मास्टर्स एक, आ, के लिए ट्राई करना चाहिए। कोई डिफरेंस नहीं है 3 इयर्स और 2 इयर्स में। 2 इयर्स को और ज़्यादा एक्सपांड करके थ्री इयर्स में स्प्लिट किया गया है। टू इयर्स वाले एक सेमेस्टर में टू इयर्स वाले एक सेमेस्टर में पांच सब्जेक्ट करेंगे, थ्री इयर्स वाले एक सेमेस्टर में दो तीन सब्जेक्ट्स ही करेंगे। और इवन प्लेसमेंट के टाइम आपके रेज्यूमे में ज़्यादा प्रोजेक्ट्स होंगे, क्योंकि आपने एक इंस्टीट्यूट में ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, एक प्रोफेसर के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, तो आपका रेज्यूमे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तो mtech आर ए के प्लेसमेंट तो और ज़्यादा अच्छे से होते हैं जिन्होंने तीन साल स्पेंड किए हैं। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, mtech आर ए में एडमिशन लेना कभी भी बहुत ज़्यादा अच्छा है ओवर mtech टी ए, क्योंकि आप एक इंस्टीट्यूट में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, आपके पास हर सेमेस्टर में वर्कलोड भी कम है। ये फ़ायदे हैं। इवन आपको स्टाइपेंड भी ज़्यादा मिलता है mtech टी ए से। तो आप अगर आप mtech आर ए के लिए या फिर एम एस प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो आई आई टीज़ में, आपके पास सबसे पहले आपको रिटन टेस्ट इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना होगा और एस ओ पी या फिर गूगल फॉर्म फ्लोट किया जाता है, तो आप कुछ प्रोजेक्ट्स किए हो इन स्पेशलाइजेशन के रिलेटेड, तो आपको अपर हैंड मिलेगा बाकी सारे बच्चों पे। क्योंकि आप देखोगे 500 600 जिनका भी रैंक है, सारे स्टूडेंट्स iit बॉम्बे में अप्लाई करेंगे, iit मद्रास में अप्लाई करेंगे। तो उन बच्चों में अगर हम आसानी से अपना सिलेक्शन चाहते हैं, अगर आप स्टैंड आउट करना चाहते हो, तो आपके रेज्यूमे में या फिर आपके एसओपी में या फिर गो भी जो भी गूगल फॉर्म फ्लोट किया जाएगा उसमें आपके कुछ प्रोजेक्ट्स हो गए तो आपको बहुत ही आसानी से आपका सिलेक्शन हो सकता है। ये कुछ एडिशनल एडवांटेज उन बच्चों को मिल सकते हैं जिनके पास कुछ प्रोजेक्ट्स हो गए वीएलएसआई के रिलेटेड। तो कट ऑफ मैंने बता दिया है, 500-600 के अंदर जितने भी है, इवन हज़ार वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अंदर जितने भी नीचे हैं बच्चे हैं, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रैंक के नीचे, उन सारे बच्चों को mtech थ्री इयर्स का या फिर मास्टर्स थ्री इयर्स का अपॉर्चुनिटी मिलता है इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच में। वही same cut off computer science के लिए अलग होगा थोड़ा, अगर आप इलेक्ट्रिकल में आना चाहते हो। पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए अंडर 2000 अगर हो गया, अंडर 1500 हो गए, तो आपको थ्री इयर्स मास्टर्स के लिए कॉल किया जाएगा। तो एक जनरल रेंज बताया हूं मैं, एग्जैक्ट रेंज अलग वीडियो में बताऊंगा, पर मैं ये एक ओवरव्यू देना चाहता था आपको इस वीडियो में कि आपके पास क्या-क्या करियर अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, वहाँ पे क्या-क्या कंपटीशन है, उस कंपटीशन में कैसे बीट करना है वो भी मैंने आपको बताया प्रोजेक्ट्स ऐड करके। तो ये कुछ गाइडेंस था मेरे साइड से आपके लिए। मैं होप कर रहा हूँ आपको ये पसंद आया होगा। और अगर आप gate 2024 के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो या फिर आप मेरे से कुछ पर्सनल गाइडेंस चाहते हो तो आप मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पे मुझे मैसेज भेजो, मैं आपको डेफिनेटली जितना भी मेरे से हेल्प करना पॉसिबल है मैं आपको हेल्प करूँगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then.